हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं स्वागत करता हूं आपका okjobs के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। देखिए, आज का जो टॉपिक है वो रहेगा FIFA world cup 2022। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सीईटी ग्रेजुएशन और सीईटी 10+2 के लिए, चाहे वो जीडी का exam हो यानी कि कोई भी exam हो भविष्य में, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये वाला टॉपिक उस exam के लिए। ठीक है, बहुत कम टाइम में मैं आपको याद करा दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं FIFA world cup 2022। और एक बात बता दूं मैं आपको, आपको कोई भी चीज पेन डाउन करने की जरूरत नहीं है, लिखना मना है। मैं आपको दिखा देता हूं एक बार। देखिए, आपके लिए मैं बहुत शॉर्ट नोट्स लेके आया हूं और हैंड रिटन नोट्स है। इसकी पीडीएफ आपको telegram चैनल पर मिल जाएगी, तो telegram चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिए। उसका यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए ओके अंडरस्कोर जॉब्स, ठीक है, और इंस्टा आईडी है हेलो डॉट okjobs. तो चलिए स्टार्ट करते हैं FIFA world cup 2022। देखिए, एक एक वर्ड में यहां पर क्वेश्चन है। FIFA world cup 2022 का जो 22वां संस्करण है ये हुआ है कतर में। ठीक है, ये हुआ है अपने कतर में। कतर कंट्री में 5 शहरों में इसको होस्ट किया गया है और यहां पर टोटल 32 टीमें जो है इन्होंने क्या करा है, पार्टिसिपेट किया है। अगर मैं 22 में 10 जोड़ देता हूं तो आपको मिल जाती है 32 टीमें। ठीक है, एक टीम का 2 मैच यानी कि टोटल मैच हो गए 64। इसको मल्टीप्लाई जैसे ही मैं 2 करूंगा तो आपके पास मैच निकल कर आएंगे 64। देखिए, 1930 में 1930 में FIFA world cup की शुरुआत हुई थी और जो पहला fifa world cup जो खेला गया था वो खेला गया था उरुग्वे में। कहां पर खेला गया था? उरुग्वे में, उरुग्वे। और देखिए, आपको ताजुब होगा कि इसी मैच, इस मैच को उरुग्वे ने ही जीता था। ठीक है, तो आप याद करेंगे कि FIFA world cup की शुरुआत जो है कब हुई थी? 1930 में। जबकि फीफा जो सोसाइटी है, जो संगठन है, उसकी शुरुआत वो कब बना था? वो बना था 1904 में। सब कुछ याद करा दूंगा, आप तो देखते रहिए बस। ठीक है, <coughs> सॉरी, 1942 और 1946 में फीफा का जो आयोजन है वो नहीं किया गया था क्योंकि उस टाइम पे चल रहा था वर्ल्ड वार सेकेंड, इस वजह से इसका आयोजन नहीं हुआ था। तो और 18 दिसंबर 2022 को जो फाइनल मैच है वो कहां पर खेला गया है? वो लुसेल स्टेडियम कतर में खेला गया है। लुसेल इसका एक सिटी है, किसका? कतर का। ठीक है, कौन कौन सी टीमों के बीच खेला गया था? तो फ्रांस और अपनी जो टीना मोसी है उसकी टीम यानी कि अर्जेंटीना। विनर कौन था? मोसी की टीम अपनी विनर रही थी यानी कि अर्जेंटीना, और 4-2 का मुकाबले से इसने इसको हराया था। कौन जीता था? अर्जेंटीना। कौन हारा था? यानी कि रनर, रनर अप कौन रहा था? आजकल ये ट्रेंडिंग में है, रनर अप टीम पूछी जाती है जो सेकंड पोजीशन में रहता है बेसिकली, उसको बोलते हैं रनर अप। ठीक है, तो फ्रांस जीता था, सॉरी फ्रांस रनर अप रहा था। और एम्बापे उसका एक मेन खिलाड़ी है जिसको गोल्डन बूट अवार्ड दिया गया है। बहुत गजब की ट्रिक लेके आया हूं, आप तो देखते रहिए। और 8 गोल इसने किए थे, जबकि मोसी ने हमारे ने 7 गोल किए थे। ठीक है, messi ने। जो इसका आदर्श वाक्य और शुभंकर जो है वो बता देता हूं। एक्सपेक्ट अमेजिंग जो इसका आदर्श वाक्य रहा था, जबकि जो शुभंकर है, चूंकि बहुत लोगों ने लाइव देखा था इसको, इसको मैच को, फाइनल मैच को। तो इसका जो शुभंकर है वहीं से लिया गया है। याद कराने का तरीका बता रहा हूं आपको, लाइव यानी कि ला ई बे, ठीक है, लाइव इसका क्या था, शुभंकर था। तो चलिए आगे चलते हैं। और अब मैं आपको बता दूं, इंस्टा पे आप हमें इस आईडी पे फॉलो कर सकते हैं और telegram पे आप हमें इस पे फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पे बढ़ते हैं तो देखिए गोल्डन बूट, ग्लव्स और बॉल और अपने क्या यंग प्लेयर अवार्ड, चारों के चारों एकदम से ही याद करा दूंगा, आप तो देखते रहिए। देखिए जो बूट है यानी कि जो शूज होते हैं वो कौन लेकर आता है हमारे लिए, हमारे पिताजी लेकर आते हैं, यानी कि बाप लेकर आता है, ठीक है। और अगर मैं ग्लव्स की बात करूं, जब अपन बच्चे थे तो ग्लव्स फर्स्ट टाइम जो हमारे लिए बनाए थे वो किसने बनाए थे, छोटे छोटे हाथों के लिए हमारी अम्मी ने बनाए थे, यानी कि हमारी माताजी अम्मी एमी मार्टिनेज ने बनाए थे, ठीक है। याद कराने की तरीके भूलोगे नहीं, exam में क्वेश्चन इजीली सॉल्व कर पाओगे, ठीक। अच्छा, जो यंग प्लेयर अवार्ड है वो किसको मिला है, वो मिला है एंजो फर्नांडिस। तो मैं याद कराता हूं, जो यंग प्लेयर होता है ना, जो यंग प्लेयर होता है वो डीजे बजाकर फन करता है। क्या क्या बजाता है वो, डीजे। बैंड तो सबका बजता है आजकल, डीजे वाले बाबू मेरा गाना बजा दो, तो वो क्या बजाता है, डीजे। कौन, यंग प्लेयर, उससे उसका क्या होता है, फन होता है, फन, मस्ती करता है वो, ठीक। अच्छा, लियोनेल messi को मिला है गोल्डन बूट अवार्ड, अब sorry ball award, golden ball award. तो देखिए ये तो हमारी रही टीना मौसी। और मैं आपको बताऊं, जब हम छोटे थे तो बॉल पकड़ना किसने सिखाया था, वो सिखाया था हमारी मौसी ने। तो आप यहां से याद रखेंगे, मौसी ने क्या सिखाया हमारे को, बॉल पकड़ना। तो गोल्डन बॉल अवार्ड मौसी यानी कि messi, कहां से हैं, टीना मौसी, अर्जेंटीना से रिलेशन रखते हैं ये। और जो ये गेंद थी, जो ये बॉल थी, इसका नाम था अल रिहिला, जो अरबी भाषा का वर्ड है जिसका मतलब होता है यात्रा, ठीक है। अच्छा, अब मैं एक बात बता दूं, एक रेहला करके एक बुक है, रेहला। अगर आपने इंडियन हिस्ट्री पढ़ी है तो आप बताएंगे रेहला नामक जो बुक है वो किसकी है, इसका जो राइटर है वो कौन है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं, जो अभी तक fifa world cup हुआ है उसमें सबसे ज्यादा बार अगर कोई टीम विनर है तो वो है ब्राजील की, जिसने पांच बार वर्ल्ड कप को जीता है, fifa world cup को। इटली ने चार बार जीता है, अर्जेंटीना ने तीन बार, फ्रांस ने दो बार और उरुग्वे ने भी दो बार। तो आप याद रखेंगे ब्राजील ने सबसे ज्यादा बार जीता है, कितनी बार, पांच बार, ठीक। जो अभी एक क्वेश्चन बताया था मैंने आपको, फीफा की स्थापना, जो फीफा संघ है उसकी स्थापना कब हुई थी, 21 मई 1904 में। याद रखने की कोई जरूरत नहीं, 1904 को याद रखो आप तो बस। और आपको हेडक्वार्टर जरूर याद रखना है जो कहां पर है, स्विट्जरलैंड के ज्यूरिख में। और जो इसका अध्यक्ष है वो कौन है, जियानी इन्फेंटिनो, जो कि स्विट्जरलैंड और इटली के दोहरी नागरिकता से संबंधित है। जियानी इन्फेंटिनो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा याद रखना। अब मैं आपको याद कराता हूं, देखिए fifa world cup जो पुरुष वर्जन है, यानी कि पुरुष पुरुषों का जो fifa world cup है उसकी शुरुआत हुई थी 1930 में, जबकि महिलाओं के FIFA world cup की जो शुरुआत हुई थी वो उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी और इस उन्नीस सौ इक्यानवे को याद रखेंगे आप एलपीजी रिफॉर्म से, एलपीजी रिफॉर्म्स यानी कि लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, वैश्वीकरण और निजीकरण और यह है उदारीकरण। इसकी शुरुआत कब हुई थी भारत में? उन्नीस सौ इक्यानवे में। बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है और उसी से इसको रिलेट कर सकते हैं आप। जो महिलाओं का fifa world cup है वो कब हुआ था स्टार्ट? उन्नीस सौ इक्यानवे में। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं ऐसी आशा कर रहा हूं कि आप लोगों को ये सब चीजें याद रह रही होगी क्योंकि मैं इनको रिलेट करके बता रहा हूं और आपको क्वेश्चन जो है बहुत ईजी हो जाएगा आपके लिए। जो fifa world cup 2026 है वो कहां पर होगा? वो होगा नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में, ठीक है, नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में होगा। तीन देशों में होगा, कनाडा, मैक्सिको और संयुक्त राज्य अमेरिका। जबकि fifa world cup 2023 है वो होगा आनू में, आनू यानी कि ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, ठीक। अच्छा, अब मैं एक बात बता दूं, अगर आप लोग हमारी ट्रिकी वीडियोस देखना चाहते हैं तो झटका सीरीज को एक बार जाके देखिए, आपको लो, आप लोगों को मजा आ जाएगा और आपको लत लग जाएगी उसकी, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक कर देना और शेयर जरूर कर देना अगर हमारा प्रयास छोटा-छोटा आपको पसंद आ रहा है। क्योंकि मैं ट्रैवल कर रहा हूँ फिर भी ये वीडियो शूट कर रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए, ताकि आपका जो भविष्य है वो उज्जवल हो सके, ठीक है, क्योंकि ट्रिक है ना, इसलिए। देखो जो लास्ट ईयर यानी कि चार सालों में ही इसका आयोजन होता है fifa world cup का, और जो 2018 का पुरुष fifa world cup हुआ था वो कहां पर हुआ था? वो हुआ था रूस में। जबकि जीता किसने था? वो जीता था फ्रांस ने, और हारा कौन था? क्रोएशिया हारा था, यानी कि रनअप रनर अप रहा था, ठीक है। जबकि 2019 वाला जो fifa world cup है वो कहां पर हुआ था? वो हुआ था फ्रांस में, लेकिन स्पेन जो है उसका विनर रहा था। इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, टेंशन मत लीजिए, कमेंट बॉक्स में लिंक दे देंगे हम और वहां से आप इसको ले सकते हैं, ठीक है। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद। और ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी और लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर जरूर कर देना और देखते रहिए ok jobs की झटका सीरीज। Thank you.